दोस्तो आज आपके सामने Infinix 03 का review लगया हूँ जो अपनी low price और higher camera की वज़ से काफी famous हो रहा है review जो एंट तक देखते रहे हैं मैं हूँ रदया और आप देख रहे हैं टैग गी खुरतू तो दोस्तो Infinix 03 ये इसका box है चैने इसको unbox करता है device के back पे आपको पूरी specification और right side पे भी specification होगी काफी बड़ा box है इसका तो चलें इसको on करते हैं और सबसे टॉप पे हम दे सकते हैं हमारी device है इसको हम side पे रखते हैं उसके अबाद हम देखते हैं box में और क्या है box में हमें एक back protector cover जो प्लास्टिक ही है transparent उसके साथ एक USB cable जो flat in the standard है semi ejector tool कुछ manual और power adapter with different faces और एक चीदा आपने नोट की होगी कि इस box के अंदर हमें कोई भी rent free नहीं दी है तो ये एक इनका drop bag है तो चलें हम अपने device को देखते हैं और काफी glossies का look चैसे काफी mirror ही इसका effect है bottom में हम देख सकते है micro USB port और उसके साथ ही mic left side पे हम देख सकते हैं इसमें SIM slot right side में micro SD slot है और उसके नीचे volume rocker और उसी के नीचे हमें power button दिया है और जलें इसको on करते हैं starting price इसकी 20,000 रुपीज ती जो आप low होते होते 16,000 रुपीज में आगे आई है 5.5 इंची की screen है 1080p with 400 ppi और corning gorilla glass 3 इसमें है तो अब आउट में हम चेक कर लेते हैं Android 6.0 Marshmallow इसके अंदर इस्टॉर्ड है और इस्टॉरिज में देख सकते हैं 16GB internal और 3GB RAM SD card इसमें slot मौझूद है जो के support करता है अप्टू 2TB display काफी bright इसमें 16 million color और काफी अच्छा इसका display processor इसमें 64 bit 2.2 octa core A7 के इसमें chip लगी है pre-build इसमें application जाती है अपनी X family के नाम से इसमें X theme के नाम से एक इनकी pre-build application आती है pre-installed application जो है अब हम इसमें कोई वीडियो प्ले करके देखते हैं IPS 170 degree large viewing angle जो side से काफी बहतर हो रहे हैं और color काफी बहतरीन अगर आप कोई अच्छी वीडियो HD वीडियो देख रहे हैं तो आपको काफी मज़ा आएगा इस वीडियो को देखते साउंड इसमें काफी बेतर हैं इसमें कोई वीडियो दे सकते हैं साउंड इसमें काफी बेतर high sensitivity, AAC audio और काफी loud sound है आप इसमें जाएं तो movies, cartoons देख सकते हैं तो चलना है, जिसके camera की बात कर लादे हैं front इसमें 5 megapixel with LED flash और beauty mode इसमें back camera जो है इसका sony का 20.7 megapixel जिसका sensor काफी large है और 0.1 second instant focus करता है और काफी तेज़ capture करता है यह और काफी तेज़ focus करता है उसको और back तो आपको dual color LED मिलेगी with warm light इसके लाव आप देख सकते हैं इसमें professional mode में आप manual ISO set कर सकते हैं white balance macro mode है इसमें आप वो set कर सकते हैं HDR mode है इसके लावा panorama night और PIP जिससे आप दोनों के अंदे एक साथ चला सकते हैं इसके लावा eight unique filter जिसमें मौजूद हैं यह कुछ इसकी snap हैं जो से ली गई है यह macro mode है देखें किस तरह से blur हुआ है background और foreground आप देख सकते हैं और यह इसकी daylight outside picture है एक इसमें drawback यह है कि इसका camera का bump बहुत जादा है तो आगर आप इसको camera की side पर रखेंगे तो इस crushes पढ़ने के काफी chances हैं तो आप बात कर लेते हैं इसकी जो सबसे unique feature है वो है इसका 4K video recording इस price में 4K video recording आपको मिलना बहुत ही मुश्किल है यह देख सकते हैं 2160B और यह 4K है ultra clear recording है इसमें 30 frames per second के इसाप से इसमें slow motion 120 frames per second के इसाप से भी इसमें video capture कर सकते हैं अब आपको कुछ sample दिखाता हूँ 4K video के लिकिन मैंने इसमें convert किये हैं अगर आपको इसकी original 4K video चेक करनी है तो इसका link description में मौझूद है और वहां से जाके आप gear icon से अपने 4K में convert कर सकते हैं normal video को आप यह देख सकते हैं color बहुत ही बहतरी और बहुत ही bright color है अगर आप outside कही recording करते हैं और काफी तेज़ focus है तिरफ test to focus देख सकते हैं अब के एक click करने में काफी तेज़ focus हो रहा है color बहुत ही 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 और इस price range में 5